नमस्कार, मैं Abhishek Raj, sunday_sawal में आप सभी का हम स्वागत करते हैं। दोस्तों, अगर आप sunday_sawal का हिस्सा आप भी बनना चाहते हैं तो इस फॉर्मेट में आप भी कमेंट कर सकते हैं और आपके कमेंट का रिप्लाई हम अगले एपिसोड में देंगे, ठीक है। सबसे पहले अपना नाम लिखना है, ठीक है, इसके बाद ट्रेड लिखना है और अपना एज बताना है, कितना एज है आपका और कौन सा राज्य से है, और अपना क्वेश्चन यहाँ पे क्या करना है, टाइप कर देना है। और भी इंफॉर्मेशन अपने बारे में दे सकते हो तो देंगे, तो आपको और डिटेल्स में आपके बारे में हम बता सकते हैं कि आपको क्या करना चाहिए, ठीक है। ये एपिसोड नंबर 76 है, ठीक है ना, 76 एपिसोड है। आप भले सप्ताह में कोई वीडियो ना देखें, लेकिन sunday_sawal का वीडियो देखा करिए, आपके करियर के लिए काफी महत्वपूर्ण होता है, ठीक है। तो sunday_sawal का आज का सवाल हम शुरू कर देते हैं। शुरू करने से पहले कुछ चीजें हैं जो आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है। ये देख रहे हैं ना जो बैनर, ये बैनर में आपको करंट अफेयर मैगजीन है, ठीक है ना। इस मैगजीन के अंदर में आपको मॉडल पेपर, इस माह के प्रत्येक माह के जो महत्वपूर्ण प्रश्न होते हैं उसका आपको समरी मिल जाएगा। हाई लेवल एमसीक्यू मिलेगा फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी का, ठीक है, हिस्ट्री केमिस्ट्री और पॉलिटी का। इधर मासिक करंट अफेयर बुकलेट है जिसमें 250 क्वेश्चन आपको मिलता है। Daily quiz and mock test मिलता है, इसमें सारे सारे सब्जेक्ट है, मैथ रीजनिंग इंग्लिश असाइनमेंट मिलेगा आपको। और इसके अलावा आप मासिक करंट अफेयर बूस्टर ले सकते हैं। तो सबका किसी का 30 रुपया, किसी का 50 रुपया, किसी का 32 रुपया प्राइस है। लेकिन चाहते कि चारों चीज हम ले लें तो चारों चीज आप मात्र आपसे आपको 111 रुपया मिल जाएगा। और 111 रुपया में ये चारों चीजें है ना हर महीने आपको मिलेगा। और साल का ये 12-12 सेट मिलेगा, 12 सेट करंट अफेयर का, 12 सेट इसका, 12 सेट इसका और 12 सेट इसका। तो जोड़ लीजिएगा तो महीने का 10 रुपया भी खर्चा नहीं है। और आपका current affair, history, geography, polity, math, reasoning सबका सेट भी मिल जाएगा। तो काफी अच्छा है, आप ज्वाइन कर लीजिएगा। इसको ज्वाइन करने के लिए इजी वे ग्लोबल को डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद स्टडी मटेरियल में चले जाइएगा, वहां पर ये सारी चीजें आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब जो बच्चा का ये डाउट है कि भाई सर हमको बढ़िया से तैयारी करना है, हम तैयारी करना चाहते हैं कि हम एक साल के अंदर में 6 महीने के अंदर में नौकरी ले लें, तो उनके लिए फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो गया, ठीक है। टेक्निकल चल रहा है और 7 जुलाई से मैथ, रीजनिंग और जीके जैसा क्लास भी स्टार्ट हो जाएगा। तो फाउंडेशन बैच अभी तक नहीं ज्वाइन किए हैं तो मैं कहूंगा कि जाकर ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। और फुल कोर्स ज्वाइन करिएगा, ठीक है, केवल टेक्निकल पढ़ के नहीं, फुल कोर्स ज्वाइन करिए। उसमें आपको टेक्निकल का, मैथ का, रीजनिंग का, जीके जीएस का सारे क्लासेस मिलेगा, साथ में study material, practice set, questions bank, सारे क्वेश्चन का solution video, previous year question उसका सोल्यूशन, तमाम चीज हम कराएंगे और बेसिक से एडवांस लेवल तक पढ़ा देंगे कि भारत में कहीं भी कोई भी ITI के लिए भर्ती निकलती है तो उसके लिए आपका टेंशन 100% जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये जानकारी था। तो बाबू इजी वे ग्लोबल डाउनलोड करिए और अपने अकॉर्डिंग बैच को ज्वाइन करिए। मास्टर कोर्स के अंदर में आपको फाउंडेशन बैच दिख जाएगा, ठीक है। अब एक और चीज आप लोगों के लिए हम कर दिए, ऑप्टिस क्लास से इजी वे कोचिंग को टाई अप कर दिए हैं। फायदा क्या होगा कि जो मैथ आप मैथ के लिए परेशान थे, जीके जीएस के लिए परेशान रहते थे कि सर बढ़िया कंटेंट नहीं मिला, हमने ऑप्टिस क्लास को बोल दिया कि हमारे जो ITI के बच्चे हैं ना, इनकी जिम्मेवारी मैथ, रीजनिंग और जीके जीएस की आपको हम देते हैं, आप बढ़िया से बेहतर ढंग से इनको पढ़ाइएगा, ठीक है। तो पता है पहली बार ऑप्टिस क्लास के माध्यम से नौ सौ निन्यानवे रुपया में, नौ सौ निन्यानवे रुपया मात्र आपको math, reasoning, GK, GK GS दोनों, ठीक है, इसके अलावा इंग्लिश, ये सारे सब्जेक्ट मिल जाएगा, ठीक है। और ये साल भर के लिए, इसमें भी, ये भी फाउंडेशन बैच है। इजी वे में केवल मैथ का प्राइस नौ सौ निन्यानवे था और मैथ के प्राइस में आपको सारे सब्जेक्ट मिल रहे हैं। पर डे अगर एक रुपया भी खर्चा करते हैं एक सब्जेक्ट पे तो आपका काम हो जाएगा, है ना। सिंगल लेंगे तो दो सौ निन्यानवे मिल जाएगा, मतलब साल का तीन सौ पैंसठ दिन होता है, तो उससे भी कम पैसे में आपको एक साल तक क्लास मिलने वाला है। केवल क्लास ही नहीं, study material, practice set, questions bank, सारा चीज मिलेगा आपको। तो ऑप्टिस क्लास को जिम्मेवारी दी है, इस जिम्मेवारी को ये बखूबी निभा रहा है। तो जिनको लगता है कि math, GK, GS, reasoning, English में हम कमजोर हैं, पढ़ें, और ITI के अलावा भी बहुत सारे जो वैकेंसी जो आती है उसका तैयारी करें, तो आपके लिए बेहतर विकल्प साबित हो सकता है। देख सकते हैं Optis class easy way global, ठीक है। तो जुड़ जाइए, मजा लीजिए, डाउनलोड कर लीजिए। सात जुलाई से यहाँ भी क्लास स्टार्ट है। जो इसका नौ सौ निन्यानवे वाला जो फाउंडेशन बैच है, ज्वाइन कर लीजिए। विश्वास करिए जिंदगी में बहुत बड़ा परिवर्तन होगा, ठीक है। अब आते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन हमारे सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है और ये जो पहला क्वेश्चन है, नंदिनी कुमारी है, इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है, 20 साल एज है, 20 साल 10 महीना, ठीक है, उत्तर प्रदेश से है। इनका क्वेश्चन है कि सर मेरा ITI 2021 से 23 में कंप्लीट हो गया है, ठीक है, इक्कीस तेईस सेशन है इनका। UPPCL का तैयारी करना चाहती हूं, मैं तैयारी कैसे करूं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, क्या मैं UPPCL से apprenticeship कर लूं सर, कुछ बताइए प्लीज। देखिए आपके एज देखने के अनुसार मुझे लग रहा है कि अब लगभग 21 साल होने वाला है, ठीक है। अगर आप apprenticeship करते हैं तो आपका एज हो जाएगा 22 साल, ठीक है। और 22 साल जब एज होगा तो मुझे लगता है कि आपके पास समय कम बचेगा कि आप बढ़िया से तैयारी कर पाए। तो मेरे ख्याल से apprenticeship का कोई रोल नहीं है। अगर आप दिमाग लगा रही हैं कि UPPCL से apprenticeship करें तो मेरे ख्याल से आपको नहीं करना चाहिए, समय खराब होगा, ठीक है। क्योंकि लड़कियों को ऐसे भी टाइम बहुत कम घर वाले देते हैं, फिर शादी वगैरह का झंझट चल जाता है आगे। तो apprenticeship मत करिए क्योंकि apprenticeship का कोई वेटेज नहीं है, ठीक है। अब करना क्या है आपको, आपको तैयारी करनी है, आप तैयारी में लग जाइए, ठीक है। और तैयारी में लगिए इसलिए क्योंकि UPPCL में भर्ती हमेशा आता रहता है, अभी भी आएगा। कभी कभी क्या होता है UPPCL में ट्रिपल सी मांग लेता है, ठीक है ना। ऐसे यूपीआरवीएनएल में मांगता है, UPPCL में हटा दिया है, लेकिन क्या भरोसा कम मांग देगा, इसीलिए ट्रिपल सी तीन महीने का कोर्स है, कर लीजिएगा और ऑनलाइन ये हो जाता है कोर्स, करके अपना सर्टिफिकेट लेकर रखिएगा। तैयारी में लग जाइए। अगर तैयारी के लिए चाहती है कि इजी वे कोचिंग कोई मदद, तो मेरा यूपी तो चार से पांच भर्तियों का हमने तैयारी कराया है, बहुत सारे बच्चे जॉब भी कर रहे हैं। तो आप तैयारी करना चाहे तो इलेक्ट्रीशियन का फाउंडेशन बैच जो है वो ज्वाइन कर लीजिए, ठीक ना। इलेक्ट्रीशियन का जो फाउंडेशन बैच है उसको ज्वाइन करके आप बेहतर ढंग से UPPCL का तैयारी कर सकती हैं। UPPCL में एक कंप्यूटर काफी इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि technical का भरपेट तैयारी करते हैं, खूब बढ़िया से करते हैं, और कई बच्चों को मैंने कंप्यूटर में ही फेल हो जाते हैं, क्योंकि कंप्यूटर यहाँ पे 50 नंबर का पूछता है, ठीक है, और 50 नंबर से 20 में 20 नंबर लाना होता है। जो 20 नंबर लाएगा उसी का technical वाला पेपर जांच होगा। अगर 20 नंबर से कम है तो technical पेपर जांच नहीं होगा। मतलब technical में आपने बहुत बढ़िया स्कोर किया है और कंप्यूटर में आपका नंबर 20 से कम है तो आपका मेरिट लिस्ट में कोई नाम नहीं आने वाला है। तो आपको हम सलाह देंगे फाउंडेशन बैच के साथ साथ एक कंप्यूटर का भी कोर्स ज्वाइन करके आप पढ़ाई करिएगा। क्या होगा उससे कि आप पूरी तरीके से तैयार रहेंगे। और इसके अलावा केवल UPPCL ही नहीं, जितने भी भर्तियां आती हैं सबका फॉर्म भरना है, सबका तैयारी करना है, सब में एग्जाम देने जाना है, ठीक ना। नौकरी मिलना इंपॉर्टेंट है। हाँ ठीक है, कभी-कभी इच्छा होता है कि ना हमको इस डिपार्टमेंट में चाहिए, अरे नहीं मिला तो क्या नौकरी ही नहीं करेंगे, ऐसा तो नहीं है। ठीक है, जहां मिला वहां नौकरी करेंगे, प्रयास करते रहेंगे, हमको जहां जाना है वहां जाएंगे, ठीक है नंदिनी, ओके। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है राम मिलन लोधी, ठीक है ना, इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है, 18 प्लस एज है इनका, मध्य प्रदेश है। क्वेश्चन है सर मेरी ITI Electrician से 2 साल में, अ, दो टू ईयर में हु, हुई है, आगे ITI के बाद क्या करूं समझ में नहीं आ रहा है, प्लीज रिप्लाई करिए, ठीक है। तो बाबू ITI अगर कर रहे हैं तो समझने की कोई बात ही नहीं है, सीधा सा फंडा है कि Government jobs चाहिए कि प्राइवेट चाहिए, ठीक है। अगर गवर्नमेंट चाहिए तो तैयारी में लग जाइए, है ना। ये मत सोचिए कि कहाँ फॉर्म आएगा, कैसे भरेंगे, कुछ करेंगे। सबसे पहले अपना बेसिक को इंप्रूव करिए। अभी इलेक्ट्रीशियन से ITI किए तो जानते क्या है, कुछ नहीं जानते होंगे, डर लगता होगा, लगता है फील ही नहीं आता होगा कि हम Government jobs कर सकते हैं, है ना। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि आप कभी पढ़े ही नहीं है। एक बार पढ़ के देखिए, सारा चीज क्लियर हो जाएगा। तैयारी करना शुरू कर दिए। जो एज है ना, इस एज में कंफ्यूज नहीं होना है। इस एज का मतलब ही होता है कि आपको पढ़ाई करनी है, पढ़ाई के अलावा कुछ भी नहीं करना है। अब पढ़ाई किस चीज का करना है, तो आपने ITI किया है, इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से किया है, और इलेक्ट्रीशियन ट्रेड सबसे बेस्ट ट्रेड होता है। तो बस कुछ नहीं करना है, फाउंडेशन बैच ज्वाइन करिए और नोट्स बनाना शुरू करिए और पढ़ाई करना शुरू करिए, बस यही काम है। कंफ्यूजन नहीं रखिए, ठीक है। जितना कंफ्यूजन उतना टेंशन, ठीक है ना। कंफ्यूजन नहीं, एक सीधा है कि भाई ITI के लेवल पर इलेक्ट्रीशियन का हम तैयारी करेंगे, जो भी भर्ती आएगा उसमें मेरा सिलेक्शन होगा, बस यही सोचिए करिए। बाकी सिलेबस वगैरह के लिए चैनल पर बहुत सारे वीडियो बने हुए हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट सवाल है और, अ, रक्षा राम, ठीक है, फिटर ट्रेड है, 22-24 इनका सेशन है, 19 साल एज है अभी इनका, ठीक है। स्टेट उत्तर प्रदेश से है, गोंडा जिला से। क्वेश्चन है कि सर ITI कंप्लीट होने से, अ, कंप्लीट होने, होने ही वाला है। एसएससी सीजीएल की तैयारी करूं, कर रहा हूं 2022 से, ITI के साथ ही सर पीएसयू में जाएं, रेलवे में जाएं, एसएससी में जाएं कि DRDO में जाएं, इसमें बहुत दिक्कत होगी, अपना ड्रीम पर क्लियर नहीं हो पाता हूं कि सबका साथ में तैयारी करूं या कंपनी में या कंपनी में आती है 20-23 हजार सैलरी दे रही है, क्या जॉब करने चला जाऊं, प्लीज रिप्लाई करिए। ये होता है कंफ्यूजन। भाई साहब आपको मैं एक सलाह दूंगा, जो आपका एज है 19 साल 7 मंथ एज है, ठीक है, और आप जो एसएससी के चक्कर में पड़े हो सीजीएल का, तो उ-, उ-, इतिहास उठा कर देख लेना, एसएससी सीजीएल में 19 साल में 20 साल में नौकरी किसी को मिला नहीं है, क्योंकि उसका जो पैटर्न है ना भर्ती का, जब तक उसमें 2 साल समय नहीं देंगे आप उसका तैयारी नहीं कर पाएंगे। एसएससी सीजीएल जिस भर्ती का आप नाम ले रहे हैं, यूपीएससी के बाद इसको इस एग्जाम का लेवल माना जाता है, और इसमें आपको केवल शॉर्ट टर्म में अगर तैयारी करना हो कि 1-2 साल में हम एसएससी सीजीएल में चले जाएंगे तो ये असंभव सा बात है। कम से कम 2-3 साल आपको टाइम देना होगा, तब जाकर आप एसएससी सीजीएल क्वालिफाई कर सकते हैं। और मुझे लगता है कि आप ITI किए हैं फिटर से, तो आपके पास विकल्प बहुत है। हम ये नहीं करेंगे सीजीएल का तैयारी नहीं करना है, करना है लेकिन अभी नहीं करना है, करते रहिए। आप पहले ITI पर नौकरी ले लीजिए, आसान है, जल्दी मिल जाएगा। नहीं तो इसके लिए संघर्ष करेंगे तो मिलेगा भी और नहीं भी मिलेगा, इस बात का कोई प्रमाण नहीं है, और चांसेस बेहद कम होता है, पूरा देश लगा हुआ है। लेकिन इधर इसरो, DRDO, बार्क, ITI लेवल का जो भी भर्ती है उसमें चांसेस बहुत ज्यादा है, तो हम बहुत चांस वालों को पहले करेंगे, पहले नौकरी ले लेंगे, क्योंकि इधर भी 60-70 हजार सैलरी आपको मिलेगा, उसमें भी वही हाल है, ठीक है। तो हम बोलेंगे कि आप फाउंडेशन बेस से अपने आप को पहले तैयार करिए, अपना फाउंडेशन को रेडी करिए और ITI पे ही फोकस करिए। जब ITI पर नौकरी मिल जाएगा तब कुछ करिएगा, नहीं तो बर्बादी के अलावा और कुछ नहीं हो पाएगा। इसलिए इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। एज कम है, भटकाव होगा कि हम तो डीएम बन जाएंगे, हम तो नरेंद्र मोदी बन जाएंगे, सब कुछ बन सकते हैं, लेकिन सब समय होता है, समय से पहले कुछ भी नहीं होता है। इसीलिए अभी समय है, ITI पर फोकस करिए, ठीक है। प्रियांशु बाबू का ये सवाल है, फिटर ट्रेड है, 20 साल है, bihar से। क्वेश्चन क्या है भाई कि सर मुझे शॉर्ट नोट्स नहीं बनाने आता आ रहा है, मैं रवि सर का नोट्स पढ़ता हूं, मुझे सब इंपॉर्टेंट ही लगता है, सर मैं क्या करूं मुझे बताएं प्लीज। देखो बाबू, नोट्स बनाना और शॉर्ट नोट्स बनाना दोनों में अंतर होता है। शॉर्ट नोट्स में सब जितना इंपॉर्टेंस लग रहा है सब लिख डालो, वो नोट्स हो गया। कोशिश ये करना है कि जितना कम में लिखें उतना बेटर रहता है। बहुत सारी चीजें होता है कि जो जान रहे हैं लिखने की जरूरत नहीं है, इंपॉर्टेंट है लेकिन पता है, ठीक है, तो नोट्स बनता है। लेकिन शॉर्ट नोट्स कब बनता है? जब पहली बार आप पढ़ाई कर लिए, दूसरी बार पढ़ लिए, लगातार प्रैक्टिस कर रहे हैं, अब जो इसके बाद जो नोट्स बनता है ना उसको शॉर्ट नोट्स बोलते हैं। फर्स्ट बार में शॉर्ट नोट्स नहीं बनता है कि पहली बार पढ़ रहे हैं और शॉर्ट नोट्स बना रहे हैं, वो नहीं बनेगा, पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि कुछ भी नहीं आपको आता है, सारा चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट है।
नोट्स बना लीजिए, नोट्स बनाने के बाद क्वेश्चन का प्रैक्टिस करिए, और एक बार नहीं कम से दो तीन बार क्वेश्चन का प्रैक्टिस हो जाए, तब इसके बाद दोबारा तिबारा से पढ़िएगा तो समझ में आएगा कि भाई क्या क्या प्रॉब्लम है, कहां कहां प्रॉब्लम है, उससे अनुसार नोट्स बना लीजिएगा। तो शॉर्ट नोट्स उसको बोलते हैं, ठीक है। अभी क्या करना है, इंपॉर्टेंट सब लगता है, लेकिन कुछ चीजें ऐसा है जो आपको नहीं मालूम है, आ, दिक्कत हो रही है, उसको लिखिए। जो मालूम है जिसको जरूरत ही नहीं थी क्यों लिखेंगे। बहुत सारे बच्चे बेवजह चार चार फिगर बनाते हैं एक टॉपिक में, क्या जरूरत है, एक ही फिगर में काम हो जाए तो बीस फिगर क्यों बनाएंगे, है ना। तो इस पे हम मैं सोचा हूं कि अलग से नोट्स कैसे बनाना है, इस पे एक वीडियो बना दूं, तो कोशिश ये रहे कि हम इस पे वीडियो बनाएंगे, ठीक है। बाकी है कि आप नोट्स बनाइए, प्रॉपर बनाइए, जो आपको लगता है लिखना वो लिखिए, तीन चार बार प्रैक्टिस हो जाता है, एक बार शॉर्ट नोट्स बना लीजिएगा, ठीक है। और शॉर्ट नोट्स से क्या होता है कि एग्जाम के टाइम में काफी मदद मिलता है, तीस से चालीस पचास पेज में नोट्स बन जाते हैं, क्विक रिवीजन हो जाता है, और जो इंपॉर्टेंट्स होते हैं उसी का नोट्स बनता है, जहां आपको डाउट होता है उसी का नोट्स बनता है, बाकी चीजें याद रहता है। तो आपका जो नहीं याद है, जिससे समस्या, वो फिल्टर होकर आपके पास आ जाता है, और उसका लगातार रिवीजन करते हैं तो आने वाले दिनों में आपका परफॉर्मेंस और रिजल्ट बेहतर हो जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे विक्रम आदित्य के बारे में। इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है, एज छब्बीस साल है, बिहार से है। बोला कि एलपी श्योर BSPCL का practice set live class start करिए। देखिए बहुत अच्छी बात है, दस जुलाई से, ठीक है, दस जुलाई से BSPCL, ठीक है ना, Bihar state power holding company limited, BSPCL का LP LP CBT one, CBT one का हम क्या कर रहे हैं, Practice Set ला रहे हैं, ठीक है, Practice Set. और ये pdf में आपको देंगे ऑफलाइन सेंटर पे। ऑनलाइन वाले बच्चे मोबाइल में pdf ओपन करके टिक लगा लेंगे और आंसर की मिला लेंगे। इस तरह से प्रैक्टिस करना होगा। समय मिला तो उसका एक्सप्लेनेशन करवाएंगे, नहीं तो आपको इस तरह से प्रैक्टिस आपको मिलने वाला है दस जुलाई से, ठीक है। आपका सवाल सोल्व हो गया, आगे बढ़े तो भाई नेक्स्ट है आ, हमारे आ, अरविंद कुमार ट्रेड फिटर है और ये बिहार से है। टेंथ में चालीस परसेंट नंबर है, ट्वेल्थ में पचपन परसेंट नंबर है और ITI one year first year में चल रहा है इनका। बोला कि हम किस चीज का तैयारी करें, प्लीज गाइड करिए। बाबू अभी तो आपका ITI फर्स्ट ईयर चल रहा है और ट्रेड आपका फिटर है, तो आप फाउंडेशन बैच से पढ़ाई करिए, पर फिटर के बारे में जो technical है उसको पढ़िए, मैथ को पढ़िए, रीजनिंग पढ़िए, जीके जीएस पढ़िए, ये सब सब्जेक्ट पढ़ के पहले आपने आपको रेडी होइए, तब आपको पता चलेगा करना क्या है। और ITI का जितना भी एग्जाम होता है सबका लेवल सेम होता है, सब लगभग लगभग सब प्रश्न जो आते हैं इन्हीं सबसे बीच से आता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं सोचिए किसका तैयारी करना, किसी एक का भी तैयारी करिएगा सबका तैयारी होगा। बस आप अपने हृदय से पूछिएगा, दिल से, कि भाई हमें कहां जाना है, आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है, कहां जाना चाहते हैं, उसमें लग जाइए, ठीक है। और हम बोलेंगे तो भाई हम तो बोल ही रहे कि सारा सिलेबस कॉमन सिलेबस है, जहां जाना है उसका थोड़ा सा ज्यादा तैयारी करेंगे, बाकी लोग पर भी ध्यान रखेंगे। जैसे मान लीजिए फिटर है तो रेलवे में जाना है कि इसरो में जाना है, DRDO में जाना है, बार्क में जाना है, तो सबका सिलेबस देखिएगा तो किसी में मैथ रीजनिंग टेक्निकल है, किसी में मैथ रीजनिंग टेक्निकल और जीके जीएस भी है, कहीं केवल टेक्निकल है, है ना, तो थोड़ा थोड़ा का अंतर है। इसीलिए फाउंडेशन से सारा सब्जेक्ट का पढ़ाई करिए और जब ITI कंप्लीट होगा, फॉर्म आएगा तो सबका फॉर्म भरना है, कहीं नौकरी मिल जाए, इसके बाद जिंदगी का मजा लेते रहना है, ठीक है। नेम है दीपक कुमार पासवान, इलेक्ट्रीशियन से, 24 साल एज है, झारखंड के पलामू से है। क्वेश्चन है कि सर मेरा रेलवे अप्रेंटिस में नाम आया गया है, पर मैं आपका फाउंडेशन बैच खरीद लिया हूं, तैयारी करें के लिए अब हमको पता नहीं चल रहा है कि क्या करूं, अप्रेंटिसशिप में जाऊं या नहीं, प्लीज। देखिए जो एज है 24 साल, इसके अनुसार आपको नहीं जाना चाहिए, मेरा पर्सनल राय है। एक साल अप्रेंटिसशिप करिएगा, 25 साल हो जाएगा, 26 साल एज बर्बाद होगा। और ये एक साल खुद के खुद पे टाइम दीजिएगा तो कहीं ना कहीं आपको नौकरी मिल जाएगा। और अप्रेंटिसशिप करने से रेलवे के ग्रुप डी में 20% सीटें रिजर्व होता है, मतलब अप्रेंटिसशिप वाले केवल 20% नहीं है, बहुत ज्यादा संख्या में, वहां भी कंपटीशन उतना ही है, आसान नहीं है। तो अगर आप 18-20 साल के होते तो शायद मैं बोल देता कि जाइए आप अप्रेंटिसशिप कर लीजिए, लेकिन अभी एज आपका ओवर हो गया है, ठीक है ना, अप्रेंटिसशिप से ज्यादा एज हो गया, अब एक एक दिन का उपयोग करना है, तो आप अप्रेंटिसशिप मत करिए, मेरा यही सलाह है, ठीक है। अब आगे बढ़े तो अमित कुमार है, इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है, बीस बाईस, बीस, बाईस चौबीस सेशन इनका अठारह साल एज है, चौहत्तर परसेंट है। किसमें, टेंथ में, ट्वेल्थ में अठहत्तर परसेंट है, फर्स्ट ईयर कॉलेज में इनका पंचानवे परसेंट है, बिहार मोतिहारी से। क्वेश्चन है कि सर अब हमको समझ नहीं आ रहा है कि आगे हम क्या करें, बताएं प्लीज। बाबू एक ही काम करना है, अठारह साल एज है, कुछ नहीं समझना है, बस फाउंडेशन बैच ज्वाइन कर लीजिए, नहीं तो खुद से पढ़ाई कर रहे हैं तो टेक्निकल का, इलेक्ट्रीशियन का, मैथ का, रीजनिंग और जीके जीएस पे ध्यान लगाकर नोट्स बनाइए, प्रैक्टिस करिए चैप्टर वाइज, और जैसे ITI कंप्लीट होगा एकदम आप बारूद बन जाइएगा। और लग, जितना हो सके उतना लगातार प्रैक्टिस करिए क्वेश्चन का, जो चैप्टर पढ़े नोट्स बनाए उसका क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए। जब सारा नोट्स बन जाएगा तो लगातार केवल क्वेश्चन का प्रैक्टिस करना है, नौकरी आपको मिल जाएगा। बहुत बढ़िया सुंदर, आप जिस तरह से आपका परफॉर्मेंस है, मुझे लगता है कि आप बारूद पहले से हैं, बस थोड़ा सा एनर्जी की जरूरत है, आप आगे बढ़ जाइएगा, गाइडेंस की थोड़ा सा जरूरत है, ठीक है ना। तो फाउंडेशन बैच से आप पढ़िए, ठीक है। अनामिका रंजन है, इलेक्ट्रीशियन से, सत्रह साल एज है, बोले क्या मैं BSPCL का तैयारी कर सकती हूँ? तो बाबू BSPCL में अठारह साल मिनिमम एज मांगता है, आपका सत्रह साढ़े सत्रह साल है, तो आप फॉर्म तो इस बार नहीं भर सकती हो, लेकिन तैयारी कर सकती हो अगले बार के लिए, ठीक है। तो पढ़ाई करो, फाउंडेशन बैच से पढ़ाई करो, आने वाले दिनों में जब आप अठारह प्लस होइएगा तो बहुत सारी भर्तियां आती हैं, कहीं ना कहीं आपका नौकरी मिलेगा, लेकिन बस तैयारी करना होगा, ठीक है। नेक्स्ट है आशीष कुमार, फिटर से, तेईस साल एज है, उत्तर प्रदेश से। क्वेश्चन है कि सर रेलवे अप्रेंटिसशिप के करें या नहीं करें, इसमें कोई बेनिफिट होगा कि नहीं होगा, एलपी प्रिपरेशन की, की करें क्या, पता नहीं।
एएलपी का प्रिपरेशन की जाए। देखिए आशीष कुमार एज तेईस साल है, ठीक है, तेईस साल एज है, तो मैं तो बोलूँगा कि छोड़ ही दीजिए apprenticeship का चक्कर, ठीक है, तैयारी करिए, बेवजह टाइम नहीं खराब करना है, apprenticeship से कुछ होने वाला नहीं है, ठीक है, बस यही सलाह है। अगर आपका एज 18 साल 20 साल होता तो मैं बोल भी देता, लेकिन 23 साल 24 साल के लिए सही नहीं है। महेंद्र कुमार झारखंड से इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है, बोले कि डियर सर एलपी IT वालों के लिए एक बहुत बड़ा मार्गदर्शक हैं आप, जो भी जो भी करते हैं सिर्फ ITI के लिए करते हैं, इसके लिए थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद, लव यू बाबू, बहुत सारा प्यार आपको, आप हमें मोटिवेट करते हैं और मोटिवेशन मिलता है हमें, ठीक है ना। इस तरह के मैसेज जब देखते हैं पढ़ते हैं तो दिल का बहुत सुकून मिलता है कि जो हम काम कर रहे हैं वो शायद बढ़िया कर रहे हैं और आप लिए, आप लोगों को इससे फायदा हो रहा है, तो बहुत अच्छा लगता है। बहुत बहुत धन्यवाद महेंद्र कुमार। अशोक कुमार है, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक से 18 साल है, राजस्थान से, बोले हैं कि सर मेरा ITI कंप्लीट कर दी है, मैं आगे क्या करूं, अब तैयारी करूं या फिर डिप्लोमा करूं या apprenticeship करूं, सर जल्दी government job नौकरी के लिए क्या करूं। देखिए बाबू एज 18 साल है, अगर apprenticeship करते हैं तो भाई थोड़ा सा उलझने वाली बात है, तो मैं दूंगा कि आप तैयारी करिए, ठीक है, तैयारी कीजिए, अगर घर में कोई परेशानी नहीं है तो तैयारी कीजिए, ठीक है, और तैयारी के साथ में प्लस डिप्लोमा में एडमिशन ले लीजिए, ठीक है, डिप्लोमा में एडमिशन ले लीजिए, उससे होगा क्या कि डिप्लोमा के साथ साथ में हो जाएगा और तैयारी भी हो जाएगा। डिप्लोमा करने से आगे प्रमोशन वगैरह में काम आ जाएगा, जेई तक बन सकते हैं और आपका दिमाग का लेवल बढ़ जाएगा, तो ITI के भर्ती ऐसे ही आप निकाल लीजिएगा। तो मैं यही बोलूंगा apprenticeship कोई काम का चीज नहीं है, ठीक है। अगर आप apprenticeship करना चाहते हैं, 18 साल एज है तो जा सकते हैं, कोई बड़ी समस्या नहीं है, एक साल और apprenticeship करके समय को बर्बाद कर सकते हैं, है आपके पास समय बर्बाद करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है संदीप सैनी, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक से 27 साल एज है, हरियाणा से है। क्वेश्चन इनका ये कि सर मैं रेलवे से डब्ल्यू सी आर भोपाल डिवीजन से apprenticeship किया हूं, मेरा घर की हालत खराब होने के कारण ई सी I L Hyderabad में कंपनी में कॉन्ट्रैक्ट जॉब कर रहा हूं, मेरा रेलवे में जाने का सपना है, पढ़ने का टाइम बहुत कम मिलता है, मैं रेलवे की तैयारी कैसे करूं, कहां से स्टार्ट करूं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। देखिए अभी तो आप रेलवे का तैयारी करना चाहते हैं, 27 साल एज हो गया है, कोई बात नहीं, घर की समस्याएं सबके साथ है, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, घर के समस्याओं से आप लड़ रहे हैं, घर के लिए कुछ कर रहे हैं, ठीक है, तो काफी सराहनीय बात है। अब तैयारी कैसे करना है, तो भाई रेलवे का तैयारी करने के लिए आप सबसे पहले रेलवे में देखिए मैथ, रीजनिंग, जनरल साइंस, ये इंपॉर्टेंस हो गया, ठीक है। तो आप घबराइए नहीं, फाउंडेशन बैच से आप तैयारी करना शुरू करिए, ठीक है।
डेली जैसे जैसे सर पढ़ा रहे हैं, जैसे जैसे सर आगे बढ़ रहे हैं वैसे बढ़ते जाइए, नोट्स बनाते जाइए, प्रैक्टिस करते जाइए क्वेश्चन का, रेलवे का तैयारी ऑटोमेटिक हो जाएगा। प्लस में टेक्निकल को भी जरूर पढ़ते रहिएगा, ठीक है। एज थोड़ा ज्यादा हो गया है इसलिए आपको थोड़ा सा घबराहट हो रहा होगा कि समय निकला जा रहा है, लेकिन समय तो सोच सोच के भी निकला जा रहा है। तो एक बार ढंग से रूटीन वर्क करिए। हमें पता है कि आपको टाइम नहीं मिलता होगा, ठीक है, लेकिन टाइम नहीं मिलता है फिर भी आप चार घंटे पांच घंटे टाइम निकाल सकते हैं, ठीक है। आठ घंटा से ज्यादा ड्यूटी होता नहीं होगा, तो चार घंटे दो घंटा सुबह दो घंटा शाम निकाल सकते हैं, और इसी तो दो घंटे में धीरे धीरे ही सही आगे बढ़ते जाइएगा तो एक दिन सफलता मिलने का चांस बढ़ जाएगा, ठीक है। तो निराश मत होइए, बहुत सारी जिंदगी में विकल्प मिलेंगे बढ़िया बढ़िया। अभी लग रहा होगा मेरे पास कोई विकल्प नहीं है, लेकिन विकल्प हो जाएंगे। अभी जो फिलहाल है ना, अभी पर काम करिए, आपको तैयारी करनी है, बस उसी तरीके से सिलेबस के अनुसार आगे बढ़िए, ठीक है। विकास सागर है, फिटर से है, तेईस साल है, चंडीगढ़ से है, ठीक है। क्वेश्चन है कि सर जी मेरा ITI पूरा हो गया है, मैं अभी अप्रेंटिसशिप में हूं, क्या मैं सीआईटीएस कर सकता हूं और मैं अपनी गवर्नमेंट इंस्ट्रक्टर बन बनने के, के तैयारी कहां से करूं, प्लीज बताइए। बाबू छत्तीसगढ़ से हो और तेईस साल जो है सीआईटीएस कर सकते हैं, कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन सीआईटीएस की भर्ती अब नहीं आ रही है, बहुत कम है, बहुत लोचा है, कहीं भी बुरा हाल है। तो हम तो बोलेंगे कि भाई सीआईटीएस करिए, लेकिन फोकस रखिएगा ये कि कहीं government jobs मिल जाए, ठीक है ना। उसी पर डिपेंडेंसी मत बनाइएगा, क्योंकि उस पर बनाइएगा तो एज तीस साल भी हो जाएगा तो हो सकता है भर्ती ना आए। तो बनेंगे फ्यूचर बन जाएगा, अलग बात है। सीआईटीएस कर लीजिए, लेकिन आपको government jobs पर ही फोकस रखना हो कि कहीं ना कहीं नौकरी मिल जाए, ठीक है। अब आगे बढ़े तो अनिल कुमार है और ट्रेड इनका मशीनिस्ट है, बाईस साल है, सेशन बाईस चौबीस है, स्टेट झारखंड से। क्वेश्चन है कि सर रेलवे में अप्रेंटिसशिप करे कि नहीं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। एज बाईस साल है, तो अप्रेंटिसशिप करने के फायदा क्या होगा, कुछ भी नहीं है, तो आप नहीं करिए, ज्यादा बढ़िया है, ठीक है ना। मशीनिस्ट ट्रेड में ऐसे भी भर्तियां कम आती हैं, तो आप करना है मशीनिस्ट ट्रेड का तैयारी करिए और कोशिश करिए परमानेंट जॉब के लिए, ठीक है ना। अप्रेंटिसशिप करने से कुछ मिलने वाला नहीं है, ठीक है, इस बात को समझिए आप लोग। लगातार अप्रेंटिसशिप के प्रश्न आप लोग पूछ देते हैं हमसे। तो नेक्स्ट जो सवाल है वो है सूरज कुमार का, इलेक्ट्रीशियन से है, इक्कीस साल है, bihar से। बोले कि डियर सर जी मेरा ये क्वेश्चन है कि BSPCL क्लास लूं या मास्टर कोर्स लूं, बताइए। देखिए अगर bihar से हैं तो BSPCL का तैयारी कर रहे हैं तो BSPCL का ही कोर्स लीजिए, ठीक है। इसलिए क्योंकि मास्टर कोर्स के अंदर में अगर आप पढ़ाई करेंगे तो BSPCL का एग्जाम का तैयारी नहीं हो पाएगा, टाइम लग जाएगा, क्योंकि BSPCL का एग्जाम सितंबर अक्टूबर में संभावित है और मास्टर कोर्स से पढ़िएगा तो कम से कम एक साल टाइम देना पड़ेगा। फाउंडेशन बैच है, एक क्रैश कोर्स है, तो आप इसको लेकर पढ़ाई करिए, ये कंप्लीट हो जाएगा। मान लीजिए इसमें नौकरी लग गया तो मास्टर कोर्स का जरूरत ही नहीं पड़ेगा। अगर नहीं लगा नौकरी तो आइएगा, हम डिस्काउंट देके आपको मास्टर कोर्स में असाइन कर देंगे, ठीक है।
अब आगे बढ़े तो विशाल पांडे इलेक्ट्रीशियन उन्नीस साल है, यूपी बनारस से हैं। बोले कि सर जी मैं government job की तैयारी आ, करना चाहता हूं तो, लेकिन मैं कंफ्यूज हूं कि apprenticeship करें या तैयारी करें, प्लीज बताइए, और government job में तैयारी में कहां से करें। तो बाबू apprenticeship नहीं करो तो ज्यादा बेटर है, एक उन्नीस साल है, कर भी सकते हो, एक साल दो, कोई दिक्कत नहीं है। अब तैयारी की बात रहे तो भाई government job का तैयारी करने के लिए सबसे पहले बेसिक पढ़ना पड़ेगा, ठीक ना, अपने अपने सिलेबस को इंप्रूव करना पड़ेगा, पूरा सिलेबस कवर करना पड़ेगा, सभी सिलेबस के अकॉर्डिंग नोट्स बनाना पड़ेगा, क्वेश्चन का प्रैक्टिस करना पड़ेगा। उसके लिए सबसे बेहतर उपाय है foundation batch. Foundation batch join कर लेंगे तो आपकी तैयारी एक बेहतर लेवल पर हो जाएगी, ठीक है। जब तक अपने आप को तैयार नहीं करेंगे तो नौकरी का सपना छोड़ दिए कि नौकरी मिल जाएगा, क्योंकि एक लिमिट तक आपको जाना पड़ेगा, हर तरह के सब्जेक्ट, हर तरह के प्रश्नों का रिविजन करना पड़ेगा। उसके लिए अपने फाउंडेशन को मजबूत बनाइए, ठीक है, ये करना होगा तब जाकर आपको नौकरी मिलेगा। आगे बढ़े तो वीरेंद्र पाल है, भाई वीरेंद्र पाल जी क्या बोल रहे हैं पढ़िए कि आ, इनका एज उन्नीस साल है, बाईस चौबीस सेशन है, उत्तर प्रदेश से। क्वेश्चन है कि सर थ्योरी अस्सी परसेंट कंप्लीट कर लिया है, पीएसयू में जाना चाहता हूं, नॉनटेक कहां से कंप्लीट करें, अच्छे से गाइड करिए नॉनटेक के लिए। बहुत बढ़िया, थ्योरी आधा कंप्लीट कर लिया, बहुत अच्छी बात है, और एज भी अच्छा है आपका। आप नॉनटेक के लिए ऑप्टिक्स क्लास का जो फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो रहा है नौ सौ निन्यानवे वाला, उसको ज्वाइन कर लीजिए, और ज्वाइन करने के बाद आपका तैयारी बेहतर हो जाएगा, ठीक है। अगर उसको ज्वाइन कर लेते हैं, उससे पढ़ लेते हैं, तो नॉनटेक में किसी तरह का कोई समस्या नहीं रहेगा मेरे अनुसार, क्योंकि ऑप्टिक्स क्लास में इजी वे के फैकल्टी और ऑप्टिक्स क्लास फैकल्टी दोनों मिलकर आपको क्लास देंगे। तो सब लोगों को पता है कि ITI के लिए क्या क्या चाहिए होगा, तो आपको ऑप्टिक्स क्लास का फाउंडेशन बैच से काफी अच्छा आपका रिजल्ट रहेगा। और एज जो है अभी, इस एज में अगर आप तैयारी कर रहे हैं, अभी से लगे हुए इतना सोच रहे हैं, तो डेफिनेटली आपको आगे नौकरी मिलेगा, क्योंकि बाबू अस्सी परसेंट थ्योरी भी आप कंप्लीट कर लिए हैं। बहुत अच्छा लगा, लव you, बहुत अच्छा सोच है आपका, ठीक है। इसी तरह से आपके पास भी कोई सवाल है जिसका जवाब चाहते हैं हमसे, ठीक है, कंफ्यूजन है जिंदगी में कि क्या करे क्या ना करे, तो आपके सवालों का हम जवाब देंगे। कमेंट बॉक्स में कमेंट कर लीजिएगा। और आपसे गुजारिश है कि जो बच्चे भी इस संडे सवाल को देखते हैं तो आप इस संडे सवाल के एपिसोड को शेयर करिए, कमेंट करिए, लाइक करिए, उन बच्चों तक पहुंचाइए जो ITI कर रहे हैं। काफी बेनिफिट्स मिलेगा उनको, उनको जब बेनिफिट्स मिलेगा आपके द्वारा, आपके कहे अनुसार, तो ऊपर वाला आपको भी मदद करेगा, उनको भी करेगा, और लोगों का आशीर्वाद मिलता है, तो लोगों का आशीर्वाद लेने का काम करना चाहिए। शेयर और लाइक में कमी मत करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।